मध्य प्रदेश पुलिस की नारकोटिक्स शाखा द्वारा संपूर्ण मध्य प्रदेश में अवैध मादक पदार्थ के विरुद्ध चलाए जा रहे ऑपरेशन शिकंजा अभियान के तहत मादक पदार्थ की जब्ती के लिए कार्यवाही संचालित की जा रही है। इस अभियान में निरंतर सफलताएँ हासिल हो रही है। इस संपूर्ण योजना को मूर्त रूप देने वाले श्री वी. के सिंह पुलिस महानिदेशक, पुलिस मुख्यालय भोपाल एवं नारकोटिक्स शाखा के श्री अजय कुमार शर्मा अतिरिक्त पुलिस महानिदेशक, नारकोटिक्स मुख्यालय भोपाल के निर्देशन तथा श्री जी जी पांडे पुलिस महानिरीक्षक नारकोटिक्स विंग इंदौर के मार्गदर्शन एवं श्रीमती मीना चौहान शर्मा अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक नारकोटिक्स प्रकोष्ठ मंदसौर के नेतृत्व में नारकोटिक्स शाखा की नीमच इकाई द्वारा कार्रवाई को अंजाम दिया गया, जिसमें अवैध मादक पदार्थ डोडा चूरा को जब्त करते हुए आरोपी को गिरफ्तार किया गया। इस प्रभावी कार्यवाही की विस्तृत जानकारी देते हुए नारकोटिक्स शाखा के अतिरिक्त पुलिस महानिदेशक श्री अजय कुमार शर्मा ने बताया कि दिनांक 28 मार्च को उपनिरीक्षक मोहम्मद रूप खान प्रभारी नारकोटिक्स प्रकोष्ठ नीमच को मुखबिर सूचना प्राप्त हुई, जिस पर कार्रवाई करते हुए अवैध मादक पदार्थ डोडा चूरा भरकर जा रहे आरोपी फरसाराम पिता बाबूराम विश्नोई निवासी मूलराज लोहावत जिला जोधपुर को एमपीबी ग्रीड के आगे सिंगोली में नाकाबंदी कर पकड़ा और उसके कब्जे से अवैध मादक पदार्थ डोडा चूरा पैंतीस क्विंटल साठ किलोग्राम कीमत इकहत्तर लाख बीस हजार रुपए, मयर ट्रक कीमत बीस लाख रुपए, तीन सौ पचास आटा बोरियां सत्तासी क्विंटल पचास किलोग्राम कीमत दो लाख दस हजार रुपए को जब्त किया गया, जिसे विधि अनुरूप कब्जे में लेकर आरोपी को गिरफ्तार किया गया व एनडीपीएस एक्ट का दर्ज कर प्रकरण को विवेचना में लिया गया है। आरोपी से जब्त शुदा अवैध मादक पदार्थ डोडा चूरा एवं ट्रक की कीमत लगभग एक करोड़ आंकी गई है। कार्यवाही में नारकोटिक्स प्रकोष्ठ नीमच के उप निरीक्षक श्री रूप खान, प्रधान आर के के परिहार, डॉ नंद किशोर वर्मा, निरंजन सिंह चंद्रावत, रुपेश निर्वेल, वीरेंद्र सिंह लाखन सिंह, विकास आर्य, दीपक पटेल का योगदान सराहनीय व महत्वपूर्ण रहा। साथ ही श्रीमान अतिरिक्त पुलिस महानिदेशक महोदय द्वारा पूरी टीम को पुरस्कृत करने हेतु कहा गया।
हाँ, सूचना संकलन के आधार पर हमने ड्रग्स से जोधपुर जा रहे ट्रक को एमपीबी ग्रिड के आगे सिंगोली में पकड़ा। आटे की स्कीम में ट्रक में ये पैंतीस क्विंटल साठ किलो डोडा चूरा करीब सत्तासी क्विंटल आटे के अंदर स्कीम में छुपा के ले जा रहा था। इसको मुखबिर की सूचना के आधार पर पकड़ा है फरसा राम पिता बाबू राम निवासी जोधपुर को।
डोडा चूरा की कीमत कितनी होगी सर?
क्या
डोडा चूरा की कीमत लगभग इकहत्तर लाख बीस हज़ार रुपये है। ट्रक की कीमत बीस लाख रुपए, आटा सत्तासी क्विंटल पकड़ा, इसकी कीमत दो लाख दस हज़ार रुपये, कुल लगभग एक करोड़ रुपए की जब्ती की कार्रवाई हुई है।
कितने आरोपी गिरफ्तार हुए?
एक आरोपी फरसाराम पिता बाबूराम निवासी जोधपुर को गिरफ्तार किया है।
अ, सर किस तरह से जो है बड़ी चालाकी से जो है आटे के नीचे ये डोडा चूरा दबा के ले जा रहा था?
हाँ, ये तस्कर लोग अब चालाकी से ही स्कीम बना के ले जाते हैं। डोडा चोरा को चारों तरफ से इन्होंने कवर किया हुआ था और बाहर से बिल्कुल आटे आटे के ही बोरे दिख रहे थे, लेकिन सूचना के आधार पर चेकिंग करके इसको पकड़ा।